हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आपसे बारंबार पूछा जाने वाला एक सवाल कि पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति पहले हुई या फिर oxygen की, अर्थात जीवन पहले आया या फिर oxygen. इसका आंसर हम देते हैं कि पृथ्वी पर एक्चुअल में सबसे पहले जीवन आया वनस्पतियों के रूप में, और इस वनस्पति का जन्म हुआ था महासागरीय क्षेत्र में, और महासागरीय क्षेत्र में वनस्पतियों के जन्म के परिणाम स्वरूप यहाँ प्रकाश संश्लेषण की क्रिया घटित हुई, जिसमें विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों ने कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण किया, इसका अवशोषण किया और पश्चात इसके सह उत्पाद के तौर पर oxygen का प्रादुर्भाव हुआ। यहां से जीवन की एक साइकिल चलना प्रारंभ होती है और यह साइकिल पहुंचती है होमोसेपियंस तक। अर्थात हम यह मानते हैं कि पृथ्वी पर जीवन का आरंभ पहले हुआ था बजाय oxygen की। वर्तमान में इस पूरे तथ्य को, इस पूरी धारणा को चुनौती दी है एक ओशनिक साइंटिस्ट के द्वारा। और याद रखिएगा कि इन ओशन साइंटिस्ट का नाम है स्वीटमैन, और स्वीटमैन का कहना है कि पृथ्वी पर ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है कि भाई वनस्पतियों का जन्म पहले हुआ हो, परंतु इसका जो दूसरा पहलू है यह थोड़ा सा मुझे भ्रमित करने वाला लगता है। अर्थात पृथ्वी पर oxygen का ही जन्म प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा इन्हीं पौधों के द्वारा किया गया है, यह पूर्ण सत्य नहीं है। अर्थात पृथ्वी पर पहले से oxygen विद्यमान थी, परंतु इसका स्वरूप दूसरा था, जैसा कि आज आप महासागरीय सतह पर देखेंगे। याद रखिएगा, महासागरीय सतह का वह भाग जहां पर सूर्य का प्रकाश पहुंच जाता है, उस भाग को नाम दिया जाता है एक्चुअल में फोटिक जोन। और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हम यह जानते हैं कि बेसिकली फोटिक जोन वाले एरिया में ही संपन्न हो सकती है, और जिस एरिया में यह संपन्न नहीं होती वहां पर हम मानते हैं कि वनस्पतियों का प्रादुर्भाव नहीं देखने के लिए मिलता है। याद रखें कि यहां पर यह है महासागरीय सतह, और इस महासागरीय सतह में 200 मीटर के लगभग यह सूर्य का प्रकाश आपको प्रवेश करता हुआ देखने के लिए मिलता है, अर्थात यही 200 मीटर का एरिया कहलाता है फोटिक जोन। और स्वीटमैन के द्वारा किए गए अध्ययनों से यह ज्ञात हुआ है कि एक्चुअल में 4000 मीटर नीचे भी किसी ना किसी प्रक्रिया के थ्रू, अर्थात लगभग 13000 फीट की गहराई पर भी किसी ना किसी प्रक्रिया के थ्रू यहां एक्चुअल में हो रहा है oxygen का निर्माण। बल्कि यहां पर क्लैरियन क्रिम्पटन जोन की मौजूदगी एक्चुअल में आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगी। क्या होता है यह जोन? तो यहां पर किसी भी प्रकार की एक्टिविटी नहीं मिलती है। अब यह बात हम जानते हैं कि बेसिकली यह जो समुद्र सतह है यह हमारे लिए ही नहीं अपितु पूरे विश्व के लिए बहुत ही ज्यादा भ्रामक का विषय है और बहुत ही ज्यादा रिसर्चेस का विषय रही है, क्योंकि इसके बारे में जितनी भी रिसर्च की जाती है वह कम होती है। इसका मेन रीजन है कि एक्चुअल में हमने सागर सतह का अध्ययन करना प्रारंभ किया था और इसके बारे में हमने बहुत सारे तथ्य भी जुटाए थे। हमने ही नहीं, ना केवल भारतीयों ने बल्कि पूरे विश्व ने इस पर अध्ययन करना प्रारंभ किया था। और जो सबसे गहरा डीप किया गया था यह था एक्चुअल में कोला प्रायद्वीप में रसिया के द्वारा किया किया गया 12000 मीटर का जो सबसे ड्रिल, सबसे डीपेस्ट ड्रिल माना जाता है। याद रखें यह पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में भी विद्यमान है और साथ में यहां पर मैरियाना ट्रेंच में जो अध्ययन किए गए थे कि एक्चुअल में सागर सतह के भीतर क्या है, तो इसमें भी मानव लगभग 11000 मीटर से अधिक प्रवेश नहीं कर पाया था। परंतु यहां पर यह बताया गया है कि 4000 मीटर अर्थात 13000 मीटर की 13000 फीट की गहराई पर यह जो oxygen का निर्माण हो रहा है यह किस प्रकार हो रहा है। यदि मान लीजिए पृथ्वी पर केवल और केवल प्रकाश संश्लेषण ही एक माध्यम है oxygen के उत्पादन का, तो 4000 मीटर की गहराई पर सागर सतह पर किस प्रकार से oxygen विद्यमान हो सकती है। अर्थात यहां पर एक अध्ययन सामने आता है, एक बात जो कि स्वीटमैन के द्वारा कही जाती है, अर्थात यहां पर जितने भी प्रकार के प्लवक हैं, जितने भी प्रकार के शैवाल हैं या फिर ऐसे जीव हैं जो कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, एक्चुअल में यह सूर्य के प्रकाश की मौजूदगी में या फिर सूर्य के प्रकाश का उपयोग करके, वह सूर्य का प्रकाश जो कि सागर सतह पर अंदर तक पहुंचता है, क्लियर, उसका उपयोग करके केवल और केवल oxygen का यह उपयोग कर सकते हैं, अर्थात यह oxygen का उपभोग कर सकते हैं। क्लियर। परंतु यहां पर आप यह नहीं कह सकते कि यह 4000 मीटर की गहराई पर जाकर इसका उत्पादन कर सकते हैं, अर्थात 4000 मीटर की गहराई पर मौजूद ये पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स एक्चुअल में इस oxygen के उत्पादन के लिए रिस्पॉन्सिबल माने जाते हैं। अब ये पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स होते क्या हैं, तो एक्चुअल में याद रखें कि ये समुद्र सतह पर गहराई पर पाए जाने वाले एक प्रकार के तत्व हैं और इन्हीं के आधार पर यह गणना की जाती है, यह बात सिद्ध होती है कि हमारा जो सागर है एक्चुअल में इससे भी कहीं ज्यादा रहस्यमयी है जितना हम जानते हैं। अर्थात अभी वर्तमान तक सागर सतह का जितना अध्ययन किया गया है उससे भी ज्यादा रहस्यमयी हमारा यह सागर क्षेत्र है, क्योंकि ये तो एक पॉलीमेटेलिक नोड्यूल का मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं, यहां पर और भी कई ऐसे तत्व विद्यमान हैं जिनके बारे में अभी तक ह्यूमन ने रिसर्च नहीं की है और ये ह्यूमन की लिस्ट में अभी तक नहीं आए हैं। और कहीं ना कहीं यही पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स रिस्पॉन्सिबल हैं, यही पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स जिम्मेदार हैं इस Dark Oxygen के लिए। यदि आपके मन में संशय हो रहा हो कि यहां पर ये dark oxygen क्या है, तो याद रखिएगा जैसा कि मैंने अभी बताया कि 4000 मीटर की गहराई पर जो मौजूद आपको oxygen दिखाई दे रही है, जो कि इस डार्क सॉरी जो कि इस पॉलीमेटेलिक नोड्यूल के द्वारा उत्पादित हो रही है, इसको एक प्रकार से स्वीटमैन के द्वारा क्या नाम दिया गया है, Dark oxygen. यहां पर स्वीटमैन का कहना है कि जब उन्होंने समुद्री पारिस्थितिकी या फिर समुद्री जैव विविधता का अध्ययन किया तो कई स्थान ऐसे थे जहां पर इन पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स का उत्पादन भी किया जा रहा था। अर्थात यदि देखा जाए तो कोबाल्ट, निकल, तांबा, मैग्नीशियम, ये सभी कुछ, लिथियम वगैरह, ये सभी इन पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स के अंतर्गत आते हैं। और जब इन्हीं का उत्पादन किया जा रहा है तो याद रखिएगा कि ये कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि पृथ्वी पर एक्चुअल में जीवन का आरंभ किस प्रकार हुआ होगा। यहां पर याद रखने वाली बात यह भी आती है कि एक्चुअल में कई नेशंस ऐसे हैं जो कि इन पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स का अवैध खनन कर रहे हैं या फिर ज़्यादा खनन कर रहे हैं, और इस खनन का डायरेक्ट इनडायरेक्ट इंपैक्ट समुद्री पारिस्थितिकी पर आपको पड़ता हुआ देखने के लिए मिलेगा। याद रखें कि इससे कार्बन के भंडारण का तरीका भी बाधित होता है, अर्थात कहीं ना कहीं जो हम कार्बन स्टोर की बात करते हैं, कार्बन के भंडारण की हम बात करते हैं, यह भी आपको बाधित हुआ होता हुआ देखने के लिए मिलेगा। पश्चात इसके यहां पर याद रखें कि 2013 में यह अध्ययन सर्वप्रथम प्रकाश में आया था, परंतु 2013 के पश्चात यह पुनः प्रकाश में आया है। इसका मेन रीजन है कि ये स्वीटमैन सर को समुद्र तल पर कुछ ऐसे साक्ष्य बरामद हुए हैं जिनके द्वारा यह भी पता लगाया जा सकता है कि वास्तविकता में वास्तविकता में पृथ्वी पर जीवन का आरंभ किस प्रकार हुआ। अब बात यह आती है कि ये नोड्यूल्स का इसमें कुछ लेना देना है क्या, इन्होंने इनका कुछ हस्तक्षेप निकल कर आएगा, या फिर यहां पर जो थ्योरी अभी तक चली आ रही है हमारी पूरी की पूरी UPSC की जर्नी में, वही थ्योरी यहां पर कारगर रहेगी। याद रखें यह जो दावा स्वीटमैन के द्वारा किया जा रहा है यह इतिहास में पहली बार नहीं है। यहां पर 2013 के पश्चात यानी कि लगभग यदि हम दशकों के हिसाब से बात करें तो एक दशक से ज्यादा यहां स्वीटमैन ये जो क्लेरियन क्लिप्टन जोन है इसका अध्ययन कर रहे हैं और इसके अध्ययन के द्वारा एक्चुअल में यह पता लगाने का प्रयास कर रहे हैं कि 4000 मील नीचे किस प्रकार से यहां पर oxygen का उत्पादन इन पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स के द्वारा किया जा रहा है। और इन तमाम अध्ययनों से कहीं ना कहीं पृथ्वी पर जीवन के प्रादुर्भाव की आशंका व्यक्त होती है कि भाई इसको क्या चुनौती दी जा सकती है इन स्वीटमैन के आधार पर, और यदि ऐसा है तो इससे समुद्री पारिस्थितिकी को समझने में बहुत ज्यादा हेल्प मिल सकती है। याद रखें कि इंग्लैंड के जो साउथ हैम्पटन है ना, यहां पर ओशनोग्राफी सेंटर में महासागरीय जो अध्ययन किया जाता है, यहां के एक प्रोफेसर हैं डैनियल जोन्स, और इन्होंने भी स्वीटमैन के साथ मिलकर एक प्रकार से समुद्र का अध्ययन किया और उन्होंने भी यह पता लगाया, उन, उनकी रिसर्च में भी यह ज्ञात हुआ कि यदि ऐसा पॉसिबल होता है कि भाई इन पॉलीमेटलिक नोड्यूल से oxygen का उत्पादन किया जा रहा है तो फिर इससे जलवायु परिवर्तन में निपटने में भी, जलवायु परिवर्तन से निपटने में भी हमें सहायता प्राप्त हो सकती है। अर्थात यह प्रक्रिया क्या है और इस प्रक्रिया को हम मानव के लिए किस प्रकार से प्रयोग कर सकते हैं, यह एक बड़ा विषय बन सकता है। याद रखें कि वर्तमान में यह शोध अभी पूर्ण नहीं हुआ है, यह शोध चल रहा है, परंतु यह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भाई किस प्रकार से जो थ्योरी आज तक हम पढ़ते आ रहे थे कि एक्चुअल में वनस्पतियों के द्वारा प्रकाश संश्लेषण की एक्टिविटी के द्वारा यहां पर oxygen का उत्पादन किया गया, अब वर्तमान में यह थ्योरी आपको गलत साबित होती हुई देखने के लिए मिल रही है। ये थ्योरी की यदि हम बात करें या फिर इन पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स या फिर Dark Oxygen की बात करें तो यहां पर मैं तीन वर्ड आपको समझा देता हूं कि एक्चुअल में जो समुद्र सतह पर मिलने वाले खनिज खनिज हैं उन्हें नाम दिया जाता है पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स। अर्थात ये कुछ इस प्रकार के दिखते हैं और इनमें लोहा, मैंगनीज, तांबा, कोबाल्ट जैसे खनिजों की प्रधानता आपको देखने के लिए मिलेगी। पश्चात इसके याद रखें कि Dark Oxygen एक्चुअल में क्या होती है, तो Dark Oxygen से आशा है कि भाई समुद्र सतह पर या समुद्र की गहराई में मिलने वाली ऐसी oxygen जो कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया या फिर फोटोसिंथेसिस या सूर्य की रोशनी के बिना उत्पादित होने वाली oxygen को आप Dark Oxygen का नाम देते हैं, जो कि एक हैरान कर देने वाली रिसर्च है। और याद रखें कि इससे हमारी UPSC की जर्नी का डायरेक्टली रिलेशन आपको देखने के लिए मिलता है। दूसरी ओर एक और खबर आपके लिए है, यहां पर जो मैंने बात बोली है उसी का संक्षेप में वर्णन है। दूसरी ओर एक और बात हमें देखने के लिए मिल रही है कि क्या समुद्र में बढ़ता हुआ ये जो प्रदूषण है इसके कारण यह oxygen की मात्रा में कमी हो रही है। अब ये टॉपिक दोनों एक साथ कैसे मिल जाते हैं, तो याद रखें कि एक साइड हमने वह बात की कि समुद्र में Dark Oxygen मिल रही है, समुद्र की गहराई में जो oxygen मिल रही है उसे Dark Oxygen कहा जा रहा है। अर्थात यहां पर यदि किसी भी प्रकार का प्रदूषण बढ़ रहा है तो फिर यह हमारे लिए एक खतरा भी हो सकता है। किस प्रकार से, तो जिस प्रकार ये जो सेकंड न्यूज आपको हिंट कर रही है कि भाई O2 अर्थात oxygen का परसेंटेज घट रहा है, और दूसरी ओर यह खुश कर देने वाली खबर भी हमारे सामने आती है कि भाई यदि औद्योगिकरण के कारण यदि ओशंस में oxygen का परसेंटेज घट रहा है तो यहां पर कुछ नोड्यूल्स या फिर कुछ मेटल्स ऐसे भी हैं जिनके द्वारा oxygen का निर्माण हो रहा है, परंतु इन दोनों में डिफरेंस है कि एक है Dark Oxygen और एक आपको बच्चे देखने के लिए मिलेगी क्या, केवल और केवल oxygen. अब एक्चुअल में यह जो Dark Oxygen है यह हमारे लिए कितनी उपयोगी है और कितनी कारगर साबित होती है, इस बात पर बहस अभी जारी है। याद रखें कि यहां पर एक और न्यूज यहां सामने आती है कि जितने भी नदी नाले झीलें समुद्र हैं और यहां पर इनके द्वारा जो महासागरीय सतह पर जल विसर्जित किया जाता है और वर्तमान में जो जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज और साथ में ग्लोबल वार्मिंग जैसी घटनाएं घटित हो रही हैं, इससे पानी में रहने वाले जलीय जीव जंतु यानी कि जो सागरीय वनस्पतियां होती हैं, जो सागरीय जीव जंतु होते हैं, ये नष्ट होने की कगार पर हैं। यदि ये दोनों बातें एक सी में या फिर एक ही प्लेटफॉर्म पर मैं इन्हें रखना चाहूं तो एक जगह हम जलीय खंड में oxygen खत्म होने की बात कर रहे हैं और दूसरी जगह स्वीटमैन जैसे साइंटिस्ट इसका सॉल्यूशन दे रहे हैं कि सर घबराने की बात नहीं है, अपितु यह इसका दूसरा उपाय हमने खोज लिया है और वह है क्या, Dark Oxygen के रूप में। याद रखिएगा कि यहां पर जलखंड में oxygen की मात्रा कितनी होनी चाहिए, तो यह लिखा हुआ है कि एक्चुअल में जलखंड में oxygen की मात्रा कितनी होनी चाहिए। और यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए हो तो जैसा कि मैं हर बार बताता हूं कि आप इसकी PDF geography by Abhishek Kumar Telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं। अभी तक मेरे द्वारा जितने भी करंट वीडियो बनाए गए हैं उनकी वीडियो उनकी पीडीएफ में अपलोड नहीं करता था, परंतु इस वीडियो के पश्चात मुझे ऐसा लगता है कि इनकी पीडीएफ भी अपलोड करनी चाहिए और स्टूडेंट ने भी बोला है कि भाई यहां पर आप पीडीएफ अपलोड कर दीजिएगा। तो Geography By Abhishek kumar या फिर अभिषेक कुमार ज्योग्राफी, ये दोनों ही आप एक बार सर्च कर कर देखें, आपको अवश्य मिल जाएंगे ये चैनल, है ना। तो यहां पर आप जाकर इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं और इसको आप अपने कंटेंट इंप्रूव करने के तौर पर भी कार्य में ले सकते हैं। याद रखिएगा कि पृथ्वी सतह पर ये जिन भी पॉलीमेटलिक नॉड्यूल्स की बात की जा रही है, यहां पर अमेरिकी भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का कहना है कि महासागरीय सतह पर 21.1 बिलियन टन से भी ज्यादा पॉलीमेटलिक नॉड्यूल्स मौजूद हैं और शायद इसीलिए इंग्लैंड और फ्रांस जैसे देशों ने यहां पर समुद्री जैव विविधता को बचाने के लिए, समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र को बचाने के लिए जो गहरे समुद्र में खनन किया जाता है इस पर प्रतिबंध भी लगाए हैं। समय समय पर यह न्यूज आती रहती है कि क्यों यहां पर समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र और समुद्री संसाधनों का उपयोग किए जाने पर यूएसए, इंग्लैंड और फ्रांस जैसे देश यहां पर प्रतिबंध लगाते जाते हैं। तो याद रखें उसका कारण एक यह भी हो सकता है, अर्थात आने वाले समय में हमें यह भी देखने के लिए मिल सकता है कि एक्चुअल में पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति कैसे हुई, जो कि एक रहस्य का विषय है जिस पर विभिन्न प्रकार की थ्योरीज विद्यमान है, इसके बारे में पता चल सकता है। याद रखिएगा कि इसी Dark Oxygen का प्रयोग, इसी Dark Oxygen का प्रयोग कहीं ना कहीं हम इलेक्ट्रोकेमिकल इंडस्ट्री या फिर कहीं ना कहीं हम electro sorry hydro power plant में भी इसका हम कहीं ना कहीं यूज कर सकते हैं। यह किस प्रकार, तो इस पर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो लेकर आऊंगा कि एक्चुअल में ये पॉलीमेटलिक नॉड्यूल्स हमारे लिए किस किस प्रकार से उपयोगी हो सकते हैं। अर्थात ओशनोग्राफी में बेसिकली आप ये चैप्टर पढ़ते हैं कि ओशनोग्राफी में एक चैप्टर आता है कि समुद्र में कितने प्रकार के खनिज संसाधन मौजूद हैं और उनका प्रयोग मानव जीवन या फिर मानव अपने लिए कैसे कर सकता है। तो यहां पर यह न्यूज बेहद ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इस पूरी न्यूज को अपने कॉपी में, जहां पर भी आपका ओशनोग्राफी वाला चैप्टर है वहां पर इस पूरी वीडियो के नोट्स अवश्य बनाएं और यहां पर यह पीडीएफ एक बार डाउनलोड अवश्य करें, ताकि ये जो कंटेंट लिखा हुआ है ये मोर और लेस जो आपके लिए काम का कंटेंट है वह यहां पर लिखा हुआ है, इसलिए इसको अपनी कॉपी में जरूर उतारें। याद रखें कि आप इसकी पूरी PDF geography by Abhishek Kumar या फिर अभिषेक कुमार ज्योग्राफी से डाउनलोड कर सकते हैं। यदि वीडियो में जानकारी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करने का प्रयास करें और साथ में मिलते हैं ऐसे ही किसी अन्य रोचक व इंपॉर्टेंट खबर के साथ। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।